Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? UKSHUKE की तरफ से मैं सभी को गुड विशेस देता हूं। तो जो आज की वीडियो है मैं उस पर बात करने वाला हूं। वो जो टॉपिक है वो है आपका course के ऊपर कि आप course कौन सा सेलेक्ट करना चाहते हैं, आपको कौन सी डिग्री करनी है। तो मैं उस पर आज एक्सप्लेन करूंगा, थोड़ा सा आपको बताऊंगा कि ये कितना इम्पोर्टेंट है। Because बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो यहाँ पे आके कॉलेज छोड़ देते हैं, यूनिवर्सिटी छोड़ देते हैं, और बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जिन्हें course समझ नहीं आता और course पहले सेलेक्ट तो कर लेते हैं जल्दबाजी में, लेकिन बाद में प्रॉब्लम होती है। तो आज इसी टॉपिक पे बात करनी है। तो मैं अभी का तो आपको बता दूं, मैं घर पे जैकेट पहन के बैठा हूँ। आज इतनी ठंड तो नहीं है, बट स्टिल वेदर थोड़ा सा, मैंने कल से सुना है कि यहाँ पे स्नोफॉल होने वाली है according to the weather update. So देखते हैं क्या होगा, बट मैं फुल्ली प्रिपेयर हूँ। तो मैं आपको आओ इसी तरीके बाहर का एक बार व्यू दिखा के आता हूँ। अभी तो स्नोफॉल नहीं हो रही, बट अभी धूप निकली हुई है, तो वो मैं एक बार आपको एक दिखाता हूँ। चलो आओ। सो देखो, मैं टर्न करूँ अपना फ़ोन, तो ये देखो वेदर देखो आप। अभी बहुत दिनों बाद ये धूप देखने का मेरे को एक अच्छा अवसर मिला है। ये देखो वेदर। तो देखो अभी आपको पता नहीं है, मैं थोड़ी देर बाद आऊँगा बाहर तो ये कैसे चेंज हो जाएगा। तो बट चलो वीडियो पे आते हैं, वीडियो से बात करते हैं आपसे, आपको अपडेट देता हूँ सारी। चलो मैं अगर यहाँ भी बना लूँ तो ये भी बेस्ट है। यार मैं अंदर ही आ गया because light पड़ रही थी बहुत ज़्यादा, तो वीडियो अच्छे से बन नहीं पाती, तो मैंने सोचा चलो अंदर ही चलते हैं। अभी हवा चल रही है थोड़ी, बट इतनी ठंड नहीं है, वेदर भी ठीक ठाक है। अभी एट डिग्री देखा था मैंने, दिखा रहा था, तो इतना बुरा नहीं है अभी। और आप देख सकते हो सनशाइन कैसी थी, तो बारिश वारिश हो नहीं रही थी, तो अच्छा लग रहा था काफ़ी दिनों बाद। तो चलो अब मैं वीडियो की शुरुआत करता हूँ यार, मैं आपको बताता हूँ सारी चीज़ें। मैं आपको ये भी बता दूँ कि मेरे को दस महीने हो चुके हैं यहाँ पे, टेंथ दसवां महीना है मेरा, और मैं सेकंड सेमेस्टर में हूँ अभी, जो मेरा सेकंड सेमेस्टर चल रहा है यूनिवर्सिटी ऑफ हार्टफोर्डशायर में, and I am doing masters in digital marketing. तो अब मैं आपको ये बता दूं कि यार आपका जो course है वो आपको बहुत ही केयरफुली आपको सेलेक्ट करना है, ऑप्ट करना है। अगर आप वो नहीं करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाली है पढ़ाई करने में स्पेशली, एंड सेकंड जब आप असाइनमेंट्स बनाएंगे, आप एग्ज़ाम देंगे, तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम इशू होगा। अब मैं आपको बताता हूँ, मैं आप एग्जाम्पल्स भी दूंगा बहुत सारे कि यार प्रॉब्लम ये होती है कि आ, आप, आपने कोई भी course ऐसे ही चूज़ कर लिया, आपके जो भी एजेंट आपको बताते हैं, आपको वो कुछ भी एक्सप्लेन कर रहे हैं, आप उनकी बातों में आ गए, आपने अपनी रिसर्च नहीं करी, तो वो बहुत ही बहुत ही बहुत ही नेगेटिव पॉइंट है आपके लिए। और इसको आपको ज़रूर रिसर्च करनी है। आप किसी भी course को अगर ऑप्ट आउट कर रहे हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं, तो सबसे पहले रिसर्च करें, वहाँ के बारे में पढ़ें और क्या है course आपका, आपको आपको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए आपके course से रिलेटेड। और आपका सबसे मेजर पॉइंट मैं बोलूँगा इंटरेस्ट ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जिन्होंने course चूज़ कर ली है लेकिन उनको समझ कुछ नहीं आ रहा है। खासकर मैंने देखे हैं मेरे साथ के काफ़ी लोग हैं जो परेशान रहते हैं कि मुझे समझ नहीं आ रहा course. काफ़ी स्टूडेंट्स से मैंने पूछा भी था तो वो कहते हैं कि हमने बस जल्दबाजी में course ले लिया है, अभी हमारे लिए बहुत मुश्किल हो रहा है सर्वाइव करना कि course में क्या पढ़ाते हैं और हमें कुछ समझ नहीं आता। कोई सपोज़ करो कॉमर्स बैकग्राउंड का है, वो साइंस रिलेटेड course कर रहा है, तो वो भी सेंस नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको यहाँ पे आना है तो आप कुछ भी चूज़ करके आप बस डिग्री लेके और आप यहाँ पे सेटलमेंट की सोचो या फिर कुछ भी सोचो, या फिर आपको सिर्फ बाहर निकलना है इंडिया से, तो वो बहुत चीज़ गलत है, या फिर किसी भी कंट्री से। बट मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि यार देखो, आप जो भी आ रहे हो ना, तो course की प्रिपरेशन करके आओ। Course जो कर रहे हो वो उसके बारे में अच्छे से रिसर्च करो, उसके बारे में पता होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको course के बारे में नहीं पता होगा तो आपको आगे बहुत प्रॉब्लम आने वाली है। और आपको पता है कि आपको नेक्स्ट वीज़ा नहीं मिलेगा अगर आप पास नहीं हुए तो। बहुत ही ब्लंटली हो कि मैं बोल रहा हूँ, बट येस ये बात सत्य है कि अगर आप पास नहीं हुए तो आपको नहीं मिलेगा। और आप सपोज़ करो आपको पढ़ाई में इंटरेस्ट ही नहीं है, आपका course आपको समझ ही नहीं आता, तो आप कैसे पास हो जाओगे? बहुत मुश्किल होता है। तो आप इतनी इन्वेस्टमेंट करके आओगे अपने ऊपर, या आपकी फैमिली करेंगी, बट आपको वो कुछ भी बेनिफिट नहीं रहेगा, तो आप वो ज़ीरो कर दोगे। तो इसलिए course बिल्कुल सही चूज़ करो। और सेकंड मैं ये बोलूँगा कि यार नेटवर्किंग ज़रूर करो यहाँ पे आके। सो नेटवर्किंग मीन्स क्या है कि आप किसी भी सोसाइटीज़ ज्वाइन कर रहे हो, बहुत सारी सोसाइटीज़ होती हैं यूनिवर्सिटी में, आप उन्हें ज्वाइन करो, आप इवेंट्स अटेंड करो, कॉन्फ्रेंसेज अटेंड करो अपने रिलेटेड टू फील्ड में, अगर आपको जॉब भी चाहिए आप उस रिलेटेड में, तो आपके लिए बेनिफिट यही रहेगा कि उनके पास कोई अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी तो वो आपको ज़रूर बताएंगे। काफ़ी सोसाइटीज़ ऐसी होती हैं जो हेल्प करती हैं इंटरव्यू क्रैक करने में और आपका सीवी बिल्डअप करने में, तो उनकी आप हेल्प ले सकते हैं। और नेटवर्किंग इसीलिए ज़रूरी है कि आपके नेटवर्किंग से बहुत काम हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा काम हो जाएंगे, जो आपको आ, समझ भी नहीं आ रहा होता है तो वो भी ऐसे ऐसे काम भी हो जाते हैं नेटवर्किंग के थ्रू, आपको पता ही है। तो नेटवर्किंग तो यार बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। अगर आप यहाँ पे आ रहे हो एज अ स्टूडेंट तो बिल्कुल बॉन्ड बना के चलो, लोगों से मिलो, लोगों से बात करो, अपने सीनियर से बात करो, उनसे उनका एक्सपीरियंस पूछो, वो आपको कुछ ना कुछ टिप्स ज़रूर देंगे कि भाई आ, या मेरे से ये गलती हो गई थी, आप ये मत करना, या फिर मैंने ये चीज़ मिस आउट कर दी थी, आप ये मत करना। तो उस चीज़ का ध्यान रखना है। और हमेशा हमेशा नेटवर्किंग पे ज़रूर ध्यान देना, चाहे वो जॉब रिलेटेड हो या जॉब कर रहे हो आप, या फिर चाहे आप वो स्टूडेंट हो किसी भी कंट्री में, ये बहुत ज़रूरी है, बहुत काम आने वाला है आपके।
तो बस यही है यार जॉब ये जो मैं आपको बता रहा था कि course रिलेटेड अपना course बहुत ही सोच समझ के चूज़ करना है यार। बहुत कई लोग होते हैं बहुत मुश्किल course भी चूज़ कर लेते हैं, बहुत लोग ऐसे होते हैं कि जो आसान course होता है उनको वो भी मुश्किल लगता है। तो बहुत ये डिपेंड करता है लोगों टू लोग पे भी, पीपल टू पीपल। बट यार अ, मैं तो यही सजेशन दूंगा यार आप लोगों को कि यार देखो, अगर आप course जो भी चूज़ कर रहे हो अपने फील्ड रिलेटेड करना, आपका जिसमें इंटरेस्ट हो, आपको लगता है कि इसमें फ्यूचर है मेरी कंट्री में, या फिर आप यू UK की कंट्री में, या फिर कोई स्पेसिफिक कंट्री आपका टारगेट है आगे जाने के लिए, उसमें स्कोप है, तो वो course चूज़ करो, उसके बारे में पढ़ो, रिसर्च करो, उसमें पैकेज कितना मिलेगा आपको, सैलरी पैकेज का क्या सिनेरियो है, उसमें एवरेज सैलरी क्या है UK में, एवरेज सैलरी आपकी कंट्री में क्या है, कंपेयर करो, तो आपको वहाँ से बहुत चीज़ें मिल जाएंगी। सॉरी, तो वो ज़रूरी है भाई। अगर आपने course नहीं चूज़ किया, बस अपने एजेंट को बोल दिया भाई जो course है करा दे मेरे को, बस निकाल दे, तो बहुत बहुत बड़ी मुसीबत में आ जाओगे। क्योंकि देखो मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे आने वाला टाइम थोड़ा सा मेरे को भी, मैं नेगेटिव नहीं बोलना चाहूँगा, बट येस थोड़ा है, मेरे को भी लगता है कि यार जॉब सेक्टर है जो वो थोड़ा सा स्क्वीज़ हो रहा है, वहाँ पे jobs कम है, अभी अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो थोड़ी कम होती जा रही है। यहाँ पे लोग भी इधर से उधर दूसरी कंट्री में भाग रहे हैं, इधर से कनाडा जा रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं, जहाँ पे पीआर मिलने का चांसेस ज़्यादा हो रही है, क्योंकि यहाँ पे मैंने मैंने सुना है बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो होपफुली ऐसा मैं नहीं चाहता किसी के साथ हो, बट फिर भी आपको ये प्रिपेयर प्रिपेयर होके चलना पड़ेगा। अगर नहीं होगे तो भाई बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, ये बात समझना। तो इसलिए अगर आप course अपना चूज़ करके आओगे तो आपको पता है कि आपको पूरा ट्रस्ट रहेगा अपने ऊपर भी कि भाई हाँ मैंने ये course किया है, मुझे इसमें एक्सपीरियंस भी है, तो मैं इसके इस पर क्रैक करके कोई भी इंटरव्यू में क्रैक कर सकता हूँ अगर मैं थोड़ी सी रिसर्च करूँ तो। तो वो ज़रूर करना यारो। और बस course अगर आपने चूज़ कर लिया तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है यार, फिर तो प्रॉब्लम ही नहीं है। आप अगर course अपने फेवरेट जो भी आपको course करना है वो कर रहे हैं तो क्या दिक्कत है। बाकी आने वाले जो जितने जनवरी में स्टूडेंट्स हैं यार, मैं उनको बेस्ट ऑफ लक बोलना चाहूँगा। एंड जो अपकमिंग इनटेक के स्टूडेंट्स हैं वो सारे अपडेट रहें कि क्या-क्या चीज़ें आ रही हैं, पूरी चीज़ें फॉलो करें, ब्रिटिश हाई कमीशन को फॉलो करें हर हर जगह, वो देखें वो क्या-क्या नए रूल्स निकाल रहे हैं, because rules भी काफ़ी चेंज हो रहे हैं। So with my ten months of experience I would like to say कि ये जो जो पॉइंट्स बोले हैं मैंने, प्लीज़ इन पर ध्यान देना, क्योंकि ये अगर हो गया तो बहुत ज़्यादा, देखो प्रॉब्लम तो यार हर एक जगह है, क्यों नहीं है प्रॉब्लम, बस वो ये कि आप प्रॉब्लम को फेस आउट कैसे करते हो, उससे डील कैसे करते हो। सो डील करना ज़रूरी है। तो ये सारे मेथड्स मैं आपको जो बता रहा हूँ, पॉइंट्स हैं, इनको ध्यान रखो और अपने आप लाइफ में सक्सीड करोगे। बाकी वीडियो एंड करता हूँ, बस यही छोटी सी वीडियो बनानी थी और दस मिनट से ज़्यादा बड़ी करना चाहता नहीं हूँ मैं, तो इसलिए शॉर्ट एंड क्रिस्प।
अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी है। एंड मैं स्कॉटलैंड से भी आ चुका हूँ और स्कॉटलैंड की भी वीडियो मैं डालता रहता हूँ, तो ये मत समझना कि मैं स्कॉटलैंड में ही घूम रहा हूँ। अब तक मैं काफ़ी पहले आ गया था, बट मैंने कुछ वीडियोस बना रखी हैं जो मेरे को अभी भी डालनी है, वर्क इन प्रोग्रेस है, तो मैं वो भी जल्दी आपको अपडेट करूँगा। तो आप देख सकते हो ट्रैवल व्लॉग में मैं कैसे थोड़ा घूमता रहता हूँ, तो मेरे को घूमना अच्छा लगता है तो मैं सारी चीज़ें डालता हूँ। तो चलो वीडियो एंड करते हैं यार, और कुछ भी कंसर्न हो तो मेरे से पूछना, आपको मैं अपनी सारी डिटेल छोड़ता हूँ, डिस्क्रिप्शन में मेंशन करता हूँ। Just let me know in case you're getting confuse while choosing your course, या फिर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, आप मेरे से पूछना, ठीक है, मैं आपको बिल्कुल हेल्प करूँगा जितनी हो सकता है। चलो अब UKShuke का टाइम आ गया बाय बाय बोलने का, ध्यान रखना सब लोग और मस्त रहना and best of luck, and अपना ध्यान रखना, अपनी फैमिली का ध्यान रखना। ठंड आ रही है, इंडिया में भी ठंड आ चुकी है और बहुत सारी कंट्रीज़ पे मैं जो बोलना चाहूँ, पाकिस्तान और नेपाल जो जहाँ की मेरी वहाँ की भी ऑडियंसेस हैं, तो आप लोग प्लीज़ अपना सब लोग ध्यान रखें। बाकी जल्दी मिलते हैं, टेक केयर, बाय बाय।